नमस्कार दोस्तों, आप सभी जुड़ चुके हैं eBSc से। आज के इस लेक्चर में अपन एक्सरसाइज सेकंड सी करेंगे। चैप्टर हमारा दूसरा चल रहा था non linear partial differential equation of first order. तो पिछले लेक्चर में अपन ने एक्सरसाइज सेकंड बी कर ली थी। आज अपन करेंगे एक्सरसाइज सेकंड सी, जिसमें मात्र 5 प्रश्न दिए हुए हैं। तो 5 प्रश्न दिए हुए हैं तो इसकी विधि भी अलग है करने की। और उदाहरण इसमें दिए हुए आपके 4 उदाहरण दिए, 5 उदाहरण दिए हुए हैं, कुल 10 प्रश्न है। तो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, इसकी विधि समझेंगे तो किस प्रकार से विधि होगी और उसके बाद में 5 प्रश्न किस प्रकार से होंगे। तो इसमें आपको आपकी विधि लगेगी मानक रूप तृतीय, मानक रूप थर्ड। अब देखिए विधि क्या है कि z बराबर px plus qy plus function of pq Clairaut समीकरण की तरह होगी। इसे दे देंगे समीकरण नंबर 1, यानी ये मानक रूप है z बराबर px plus qy plus function of pq। अब माना समीकरण का पूर्ण हल z बराबर ax plus by plus function of ab, यानी pq की जगह हो जाएगा ab और यहाँ पे pax है उसकी जगह हो जाएगा aax और qy की जगह हो जाएगा by, यानी p की जगह a और q की जगह b put करना है। इसे दे देंगे समीकरण नंबर 2। अब देखिए p बराबर a और q बराबर b हो जाएगा। इन दोनों के यानी p बराबर a के बराबर क्या लिख सकते हैं अपन, del z upon del x, और q बराबर b के बराबर अपन del z upon del y लिख सकते हैं। नंबर फर्स्ट देखिए, पूर्ण समाकल केवल मात्र p तथा q को a तथा b से प्रतिस्थापित कर प्राप्त करते हैं। नंबर 2 हो व्यापक हल b बराबर फाई a, जहां फाई स्वेच्छ फलन है, लेने पर z बराबर a x plus y phi a plus function of a phi a, ये है समीकरण नंबर 3। उपरोक्त समीकरण का a के सापेक्ष अवकलन करने पर इस समीकरण का a के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो z का हो जाएगा 0, ax में a के सापेक्ष करेंगे तो x का हो जाएगा यानी a का हो जाएगा 1 और x रहेगा हमारे पास कांस्टेंट के रूप में, और y constant के रूप में पड़ा है, और फाई a का हो जाएगा फाई डैश a, और उसके बाद ये फंक्शन ऑफ a का हो जाएगा यानी a और फाई a है, यानी इसका फाई यानी फंक्शन ऑफ a और फाई a का हो जाएगा एफ डैश a। ये हो जाएगी समीकरण नंबर 4। अब समीकरण 3 तथा 4 से a को लुप्त करेंगे, इन दोनों समीकरणों के प्रयोग से a को लुप्त करेंगे। नंबर तीसरा पॉइंट है विचित्र हल, समीकरण 2 का a तथा b के सापेक्ष आंशिक अवकल करने पर अब समीकरण 2 का a के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना है और उसके बाद b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करना है। अब यह है समीकरण नंबर 2। A के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो a का ही होगा, बाकी सभी कांस्टेंट का हो जाएगा 0। तो यहाँ होगा 0 बराबर ax का हो जाएगा x और प्लस यहाँ पे क्या होगा del f upon del a, यानी फंक्शन में a दे रखा उसका भी होगा, तो उसका करेंगे तो लिखेंगे del f upon del a। ये हो गई समीकरण नंबर 5। अब b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो इसका हो जाएगा 0 बराबर 0 plus y plus function of b का हो जाएगा del f upon del b। ये हो जाएगी समीकरण नंबर 6। अब समीकरण नंबर 2, समीकरण नंबर 5 और समीकरण नंबर 6 से a तथा b को लुप्त करने पर अभिष्ट विचित्र हल प्राप्त होगा। तो ये हमारी विधि है। तो विधि है तो विधि आपको लग रही होगी काफ़ी लंबी है, लेकिन मैं पहला प्रश्न करवाऊंगा, उसके बाद में दूसरे प्रश्न से चौथे प्रश्न तक आप लोग अपने आप करोगे। इतनी आसान विधि है ये। सिर्फ लिखने में जो ये एकदम दिख रही है कि भी हार्ड है, उतनी हार्ड बिल्कुल भी नहीं है, एकदम इजी है। हल कीजिए। प्रश्न नंबर 1 है z बराबर p x plus q y plus log p q, यानी यही मानक समीकरण थी p x plus q y plus function of p q। तो ये पहला प्रश्न दे रखा है, ये 2015 में आया हुआ है। तो दी समीकरण क्लारेट रूप जैसी है, अतः अभिष्ट पूर्ण हल क्या होगा? P की जगह A put करेंगे और Q की जगह B put करेंगे। P की जगह A और Q की जगह B put करेंगे। तो P बराबर A तथा Q बराबर B रखने पर तो Z बराबर AX plus BY plus log AB बन जाएगा। AX plus BY plus log AB, ये हो गई समीकरण नंबर 2, ये हो गई समीकरण नंबर 1। विचित्र हल कैसे प्राप्त करेंगे? समीकरण नंबर 2 का A तथा B के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर A के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो इसका 0 बराबर x और इसका हो जाएगा 0 प्लस log a का क्या होगा 1 अपॉन ए, तो 0 बराबर x plus 1 upon a, यानी अब इससे a और b का मान निकालना पड़ेगा। यानी a और b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो a और b का मान निकालेंगे। तो x plus 1 by a बराबर 0 है, तो इसे a का मान कैसे निकलेगा? 1 बाई a बराबर माइनस x और a बराबर हो जाएगा -1 अपॉन एक्स, ए बराबर -1 अपॉन एक्स। अब b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो z का हो जाएगा 0 और इसका ax का 0 हो जाएगा, by का हो जाएगा y plus log b का हो जाएगा 1 अपॉन बी, इससे b का मान आएगा माइनस का 1 बटा y। अब a तथा b का मान समीकरण 2 में रख देंगे, यहाँ पे a का मान रखेंगे, यहाँ पे b का मान रखेंगे, तो z बराबर -1 अपॉन एक्स a का मान था इंटू एक्स प्लस b का मान -1 upon y into b plus log a का मान -1 अपॉन एक्स और b का मान -1 अपॉन वाई। ये कैंसिल हो गया, -1 यहाँ पे भी -1 plus log 1 upon x y, minus minus हो गया प्लस, ये -1 -1 क्या हुआ 2, ये हुआ माइनस का 2 प्लस log 1। यहाँ पे देखिए log a upon b, उसका फॉर्मूला क्या होता है log a minus log b, तो उसी प्रकार से log a की जगह 1 और b की जगह xy, तो log 1 minus log x y, log 1 की वैल्यू होती है 0, तो z बराबर -2 माइनस का log x y, ये हो गया आंसर। करना क्या है, सिर्फ z बराबर हमें जो समीकरण दे रखी है वो क्लारेट रूप जैसी है, उसमें p की जगह a और q की जगह b put करना है। उसके बाद जो समीकरण आएगी उसका a के और b के सापेक्ष आंशिक अवकलन ज्ञात करना है, उससे हमें a और b का मान पता चल जाएगा और उस a और b को वापस समीकरण नंबर 2 में रखना है और वो हमारा आंसर होगा। अब देखिए आगे प्रश्न नंबर 2, तो हमारा प्रश्न नंबर 2 है z बराबर px plus q y minus का p square q। दी समीकरण क्लारेट रूप जैसी है, अतः अभिष्ट पूर्ण हल p बराबर a q बराबर b समीकरण नंबर 1 में पुट करने पर, तो z बराबर ax plus by minus का a square b, z बराबर ax plus by minus का a square b, यही आंसर नहीं होगा। अब देखिए विचित्र हल इसका प्राप्त करते हैं तो उपरोक्त समीकरण का a तथा b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर a के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो 0 बराबर x minus 2a minus 2a और इसका हो जाएगा b constant के रूप में इसके साथ पड़ा रहेगा, तो 0 बराबर x minus 2ab, x का मान कितना है, a का मान ज्ञात करना था इसमें, तो एक बार रुकिए। अब b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करके देख लेते हैं, 0 बराबर यहाँ पे 0 आएगा प्लस का y minus का a square, b का हो गया 1, तो 0 बराबर y minus a square, तो a square बराबर y, y a बराबर आ गया रूट वाई, a का मान रूट वाई है वो इसमें रखेंगे और b का मान प्राप्त कर लेंगे और a और b के मानों को इस समीकरण में वापस रखेंगे तो आंसर आ जाएगा हमारा।
तो 2ab बराबर x, b बराबर x by 2a और x बराबर b बराबर है x by 2a और a की जगह लिख दिया रूट वाई, तो b का मान हो गया x बटा 2 रूट वाई। अब समीकरण में रख देंगे वापस z बराबर a x plus b y minus का a square b, a की जगह मान रख दिया हमारे पास रूट वाई था तो x पड़ा है रूट वाई प्लस b की जगह रख दिया अपने मान और y as it is पड़ा है, b की जगह x upon 2 root y into y minus का ए स्क्वायर वाई इंटू और b है x upon 2 root y. अब इसे सॉल्व करेंगे तो आएगा z बराबर x root y। ये आंसर है क्वेश्चन नंबर 2 का। अब क्वेश्चन नंबर 3, z बराबर p x plus q y plus p square plus q square. P की जगह a put करना है और q की जगह b put करना है, p की जगह a put करना है, q की जगह b put करना है। अब इस समीकरण का विजित हल प्राप्त करेंगे तो सबसे पहले इस समीकरण का a के सापेक्ष आंशिक अवकल निकालेंगे तो 0 बराबर x plus 2a, तो 0 बराबर x plus 2a, इससे a का मान आएगा माइनस का x by 2। इस समीकरण का वापस b के सापेक्ष आंशिक अवकल करेंगे तो 0 बराबर 0 प्लस y plus 2b, 0 बराबर y plus 2b और इससे b का मान आएगा माइनस का y upon 2। A और b का मान वापस इस समीकरण में रख देंगे तो माइनस का x by 2, z बराबर माइनस का x by 2 into x, z बराबर a x plus b y plus a square plus b square. तो z बराबर इसमें a का मान रखेंगे x by 2, तो ये हो गया x square by 2 minus y by 2 यानी y square by 2 plus x square by 4 y square by 4। अब इसे सॉल्व करेंगे तो वापस हमारे पास समीकरण बनेगी 4z plus x square plus y square बराबर 0। ये आंसर है क्वेश्चन नंबर 3 का। अब क्वेश्चन नंबर 4 है, p minus q into z minus p x minus q y बराबर 1। तो मैं p minus Q का उसमें भाग देंगे तो 1 अपॉन p minus q z बराबर लाएंगे, क्योंकि सभी क्वेश्चन है वो z के बराबर है, इसकी मानक समीकरण z के बराबर है। तो z बराबर a x plus b y नहीं p x, z बराबर p x plus q y plus function of p q, तो उसके रूप में लाएंगे तो p minus Q का इसमें भाग दे दिया। उसके बाद में क्या करेंगे कि यहाँ पे z को रखेंगे तो z minus p x minus q y बराबर 1 बटा p minus Q, इन दोनों को राइट हैंड साइड में लाएंगे। Z बराबर p x plus q y plus 1 upon p minus q, p की जगह a put करेंगे, q की जगह b put करेंगे और p की जगह a put करेंगे, q की जगह b put करेंगे। अब इस समीकरण का a के सापेक्ष आंशिक अवकल करेंगे और b के सापेक्ष आंशिक अवकल करेंगे। A के सापेक्ष आंशिक अवकल करेंगे तो 0 बराबर x plus 1 आएगा, तो विचित्र चल देखिए उपरोक्त समीकरण का a तथा b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर तो 0 बराबर x आएगा, तो x का मान 0 है इसलिए विचित्र हल विद्यमान नहीं होगा। अब प्रश्न नंबर 5 में क्या दे रखा है, क्लारेट रूप में बनानी थी तो z बराबर लाना है हमें, z बराबर p x plus q y plus function of p q, लेकिन यहाँ पे z बराबर नहीं है तो सबसे पहले इसे सॉल्व करेंगे। तो दोनों तरफ क्या करेंगे, अंडर रूट करेंगे, जिससे कि ये हट जाएगा, 1/2 की गुणा करेंगे इसकी पावर में। तो इस तरफ अंडर रूट आ गया, इस तरफ के अंडर रूट से और स्क्वायर कैंसिल हो गया, तो p x plus q y minus z equal to root 1 plus p square plus q square, जिससे z बराबर आ जाएगा, z को राइट हैंड साइड में लाएंगे और इसे लेफ्ट में ले जाएंगे, तो z बराबर p x plus q y minus plus root 1 plus p square plus q square, Clairaut रूप में है तो z बराबर p की जगह a, q की जगह b, p की जगह a, q की जगह b, तो z बराबर a x plus b y minus plus root 1 plus a square plus b square. अब उपरोक्त समीकरण को a तथा b के सापेक्ष आंशिक अवकलन करने पर a के सापेक्ष आंशिक अवकलन करेंगे तो 0 बराबर x और इसका हो जाएगा 0 माइनस प्लस रूट का होगा 1/2 रूट एक्स, 1/2 रूट एक्स और रूट में क्या a square का करना है तो 2a, 2 से 2 कैंसिल हो गया और 0 बराबर x minus plus a upon root 1 plus a square plus b square. इसी प्रकार से इसका करेंगे b के सापेक्ष आंशिक अवकलन, तो 0 बराबर y minus plus b root में 1 plus a square plus b square. अब देखिए a की वैल्यू चाहिए, यहाँ से b की वैल्यू चाहिए, a यहाँ पे भी है, यहाँ पे भी है और साथ में b और है, इस तरफ b यहाँ पे है और b यहाँ पे है, लेकिन साथ में a और है, तो इस हिसाब से a और b का प्रॉपर मान नहीं आएगा। तो इसके लिए a बराबर माइनस का a upon c मान लेंगे और b बराबर माइनस का b upon c, यानी ये माइनस है और a upon constant की जगह c और ये माइनस है और b है अपॉन कांस्टेंट की जगह c। तो z बराबर इस समीकरण में a की जगह माइनस का a upon c लिखेंगे और b की जगह माइनस का b upon c, इसमें a की जगह माइनस का a upon c, यानी इसका स्क्वायर कर दिया तो प्लस का a square upon c square plus b square upon c square. अब इसे सॉल्व करेंगे, इसका एलसीएम लेंगे a square plus b square plus c square under root upon c और इस तरफ माइनस का a x upon c minus का बी वाई अपॉन सी हो जाएगा। तो अब नीचे तीनों सी है उस तरफ गुणा कर दिया सी जेड यानी जेड सी, तो सी जेड प्लस यहाँ पे बच गया माइनस का एक्स माइनस का बी वाई, ये दोनों उस तरफ जाएंगे, प्लस का एक्स प्लस का बी वाई बराबर root a square plus b square plus c square. तो a x plus b y plus c z बराबर a square plus b square plus c square के होल पर 1/2। यह आंसर हो गया क्वेश्चन नंबर 5 का। तो इसी के साथ आज की एक्सरसाइज होती है समाप्त, exercise second C. Next video में एक्सरसाइज सेकंड डी करेंगे। धन्यवाद।